सो वेल हेलो इन्वेस्टर्स, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। तो आज की वीडियो में हम एक बार फिर से बात करने जा रहे हैं GVK power and infrastructure limited के बारे में। और कल जैसे कि 14 नवंबर को कंपनी ने अपने यहाँ पे क्वार्टर टू के रिजल्ट्स अनाउंस किए और कंपनी ने अपने क्वार्टर टू के रिजल्ट्स में एक अच्छे खासे प्रॉफिट ग्रोथ के साथ एक अच्छे खासा रेवेन्यू भी यहाँ पे शो किया है, जो कि एक तरह से देखा जाए तो स्टॉक के लिए एक काफ़ी पॉजिटिव चीज़ यहाँ पे होती हुई नजर आ रही है। और जैसे कि आपको मैं अक्सर मेरे वीडियोस में बोलता हूँ कि आने वाले समय में आपको GVK power में कई ऐसी बड़ी-बड़ी अपडेट्स देखने को मिलेगी, जहाँ से ये स्टॉक में आपको फिर से कंटिन्यूसली अपर सर्किट लगा के मे बी ये स्टॉक आपको फिर से 15 और 20 रुपीज़ के टारगेट्स आने वाले समय में दिखाते हुए नजर आ सकता है। स्टॉक की करंट मार्केट प्राइस की बात करें तो फिलहाल ये स्टॉक हमें 5 रुपीज़ के अराउंड ट्रेड करते हुए नजर आ रहा है। और वही बात करें लास्ट ट्रेडिंग सेशन की, तो लास्ट ट्रेडिंग सेशन में स्टॉक में हमें एक अच्छी खासी 4% की तेज़ी देखने को मिली और फिलहाल इस तेज़ी के पीछे जो मेन रीज़न था वो था इसके क्वार्टर टू के रिजल्ट्स। तो सबसे पहले हम GVK power and infra के जो क्वार्टर टू के रिजल्ट जो कि हमारे साथ कल यहाँ पे शेयर हुए उसके ऊपर यहाँ पे थोड़ी चर्चा कर लेते। तो GVK power का जो नेट प्रॉफिट है क्वार्टर टू में हमें काफ़ी तेज़ी से बढ़ते हुए नजर आ रहा है, जहाँ आप इस आर्टिकल पे पढ़ ही सकते हो। GVK power and infrastructure consolidated net profit rises 1066% in September 2024 quarter. तो कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो हमें मोर देन 1000% से राइज यहाँ पे होते हुए नजर आ रहा है, जो कि एक तरह से देखा जाए तो स्टॉक के लिए काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव पॉइंट यहाँ पे नजर आ रहा है। और जैसे कि अभी भी देखा जाए तो एनसीएलटी कोर्ट में जाके GVK power को काफ़ी लंबा समय हो गया है, लेकिन अभी तक इसके ऊपर कोई भी फाइनल डिसीजन हमें यहाँ पे देखने को मिलते हुए न-, नजर नहीं आ रहा है। तो एक तरह से देखा जाए जो डिले यहाँ पे होते हुए नजर आ रहा है, इस डिले के बीच में डेफिनेटली कुछ सेटलमेंट की न्यूज़ हमें आने वाले समय में यहाँ पे देखने को मिलते हुए नजर आ सकती है। क्योंकि अभी भी देखा जाए रिसेंटली कंपनी ने जो यहाँ पे डिफॉल्ट्स किए वो GVK power इसने नहीं किए, इसकी जो पेरेंट कंपनी जो कि हमें आउट ऑफ कंट्री देखने को मिलती है उसने यहाँ पे डिफॉल्ट किए, जिसके चलते काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि आने वाले समय में GVK power में जो फिलहाल एनसीएलटी कोर्ट के जो इशू यहाँ पे चल रहे हैं उसके ऊपर कोई फाइनल डिसीजन और एक सेटलमेंट होते हुए नजर आ सकता है, जिसके चलते कंपनी की जितने भी नेगेटिव पॉइंट्स है वो आने वाले समय में यहाँ पे पॉजिटिव होते हुए नजर आ सकती है। साथ ही क्वार्टर टू के रिजल्ट्स में आगे बढ़े तो कंपनी की जो नेट सेल्स है उसमें अराउंड हमें एक 3% का एक राइज होते हुए नजर आ रहा है। तो देखा जाए तो कंपनी में कोई अच्छा खासा सेल्स ग्रोथ में कोई बड़ी छलांग हमें देखने को नहीं मिली, लेकिन अभी भी देखा जाए तो अराउंड एक 3% की अच्छी खासी ग्रोथ यहाँ पे देखने को मिलती हुई नजर आ रही, जहाँ रिसेंटली कंपनी ने अडानी जैसी बड़ी कंपनियों के साथ भी कई बड़े प्रोजेक्ट्स हमें यहाँ पे देखने को मिलते हुए नजर आए। लेकिन जो सबसे बड़ा एक गेम चेंजिंग पॉइंट यहाँ पे नजर आ रहा है वो है कंपनी का प्रॉफिट ग्रोथ, जो कि मोर देन हमें 1066% से राइज होते हुए नजर आ रहा है।
जहाँ सितंबर क्वार्टर की बात करें तो कंपनी का जो टोटल प्रॉफिट अराउंड 722 करोड़ का हमें देखने को मिलता है और ये अभी तक का सबसे बड़ा प्रॉफिट यहाँ पे हमें देखने को मिलते हुए नजर आ रहा है। जहाँ लास्ट क्वार्टर की बात करें यानी मार्च या अप्रैल की क्वार्टर की बात करें तो कंपनी का जो नेट प्रॉफिट था जो कि अराउंड अराउंड हमें three three hundred and seventy nine crore का देखने को मिला था। और वही last year year on year compare करोगे तो कंपनी का जो नेट प्रॉफिट था जो कि काफ़ी कम अराउंड हमें सिक्सटी वन करोड़ ही देखने को मिला था। तो ईयर ईयर ऑन ईयर देखा जाए या क्वार्टर बाय क्वार्टर देखा जाए तो कंपनी की जो सेल्स ग्रोथ हो या कंपनी का जो प्रॉफिट ग्रोथ है उन दोनों में हमें एक अच्छी खासी ग्रोथ यहाँ पे देखने को मिलते हुए नजर आ रही। तो ये कुछ ऐसे पॉजिटिव पॉइंट्स है जिसके चलते जो भी GVK power में ऊपर के लेवल से फंसे हुए वो डेफिनेटली अभी भी अपनी होल्डिंग यहाँ पे बरकरार रख सकते हो। और जैसे कि जो मेरे वीडियोस को काफ़ी लंबे समय से देख रहा है, मैं तो उनको स्टार्टिंग से एक ही बोल रहा हूँ कि फिलहाल जो नेगेटिव पॉइंट्स इसमें चल रहे हैं उससे हमें घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आने वाले समय में डेफिनेटली स्टॉक के ऊपर हमें कोई सेटलमेंट की न्यूज़ और जितने भी इसके नेगेटिव पॉइंट्स आने वाले समय सभी के सभी यहाँ पे पॉजिटिव होते हुए नजर आ सकते हैं। क्योंकि फिलहाल जिस तरीके से कंपनी की जो सेल्स ग्रोथ यहाँ पे बढ़ती हुई नजर आए उसके चलते अगर आने वाले कुछ क्वार्टर्स में कंपनी इसी तरह यहाँ पे नंबर पोस्ट करेगी तो कंपनी ऑटोमेटिकली जितने भी इसके डिफॉल्ट है उसको यहाँ पे पेड कर लेगी, क्योंकि कंपनी का जो प्रॉफिट ग्रोथ है अब वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ते हुए नजर आ रहा है। और अभी भी एक तरह से देखा जाए तो GVK power and infra अभी भी एक इंफ्रा सेक्टर का एक ऐसा पेनी स्टॉक है जो अभी भी हमें काफ़ी ज़्यादा अंडर वैल्यू प्राइस और अभी भी हमें काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंटेड प्राइस पे मिलते हुए नजर आ रहा है, जो कि आने वाले समय में हमें एक मल्टी बैग रिटर्न्स का देने का दावा भी रखता है ये स्टॉक।
तो आज जैसे कि फ्राइडे, आज तो स्टॉक मार्केट यहाँ पे बंद है और जैसे कि सैटरडे संडे लगातार तीन दिन यहाँ पे स्टॉक मार्केट का हमें हॉलीडे देखने को मिला है। तो जब भी स्टॉक मार्केट यहाँ पे मंडे को ओपन हुआ तो इस Quarter2 का रिजल्ट्स का एक काफ़ी पॉजिटिव इंपैक्ट हमें GVK power के ऊपर देखने को मिला। मे भी काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि अब आने वाले कुछ दिनों तक GVK power में हमें एक अच्छी खासी तेज़ी और एक अच्छी खासी अपर सर्किट भी यहाँ पे देखने को मिले। तो आज के लिए बस इतना ही। GVK power में जैसे कोई लेटेस्ट अपडेट या जैसे ही कोई लेटेस्ट न्यूज़ होगी तो आपको हमारे चैनल पे सबसे पहले वीडियो देखने को मिलेगी। तो वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करो, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते अगले वीडियो में। Thank you.